अगर आपका बज़िट बहुत ज़्यादा कम है आप टाइट बज़िट पर चलिए हूं लेकिन आपको हम पर स्मार्ट फोन चाहिए एक बहुत अछह स्मार्ट फोन टूंड रहे हो तो आप क्या पहले अप देखो कि कौन सा स्मार्ट फोन में ओवरल सारे चीज़ों यहां पर मिला के एक स्मार्टफोन है यानि कि आप चाहोगे कि सारा कुछ यहां पर थोड़ा बहुत सारा कुछ हो यहां पर कैमेरे हो और बैटरी वैकप अच्छा हो डिस्प्ले अच्छा हो बड़ा वाला स्क्रीन हो इसका जो लुक्स और डिजाइन कि Redmi का A-Series में सारे-सारे यहां पर budget segment यहां पर targeted phone आते हैं लेकिन यहां पर 9A में कुछ ऐसा यहां पर specs और प्राइसिंग रखा गया है जो अगर आप सुनोगे तो आप भी वोलोगे क्या यहीं स्मार्टफोन है और इसी के उपर detail में वोलूँगा और सब कुछ यहां पर clear 9A के वारे में तो बिल्कुल बिल्कुल लास तक वीडियो को देखना और जल्ली से अगर आपने subscribe नहीं क्या तो kindly subscribe करने के बाद बेल प्रेटन पर all click कर दीजिए जल्द सी वीडियो का आगे बड़ा तो इम्राना में यहां पर दानों और आप दिखिते हो गयाना पर टेकन लुक्स वाइस और बॉड़ी यहां पर जितने साथ आपको दिखाए देगा तो यहां पर बॉड़ी के ऊपर में क्लियर ली बोला चाहोगा बॉड़ी बिल्कुल यहां पर नारास कर देने वाले बॉड़ी यहां पर बिल्कुल भी कोई भी अप्ग्रेड इसन नहीं कोई इस सिंगल ऑर आपको प्लास्टिक और इसका एंप बॉड़ी और इस साथ जो भी душ नहींगा विल्कुल भी घटिया लगा एँग्रेड और इस फोन में को कौन सा ड बोलिता जैना है जो कोmirkenohan चाहूंगा तो यहां पर आपको बोलने चाहूंगा जो कि OS के बार में तो OS यहां पर आपको Android 10 मिलता है और MIUI 12 वर्जन मिलता है जो कि यहां पर OS का और तो यहां पर आपको मिलता है जो कि मुझे का पर यहां पर एक डीसंत यहां पर काम करेंगा आप नॉर्मल यूजर्स करने के लिए लेकिन अगर अगर आप हेवी यूजिंग करते हो याप बहुत सारे यहां पर गेमिंग करते हो गेमिंग करते हो यहां पर नाम नहीं यहां पर गेमिंग अगर करोगे तो बहुत ज्यादा लाग होगा और अगर आप नॉर्मल हेवी टास्कि करते हो तो टास्किंग में यहां पर थोड़ा भी डीले हो सकता है और यहां पर जीप्यू में आपको बोलना चाहूंगा जो कि क्लियरली बोलने वाला हूँ जो कि गेहिंग ढोलें की नहीं के लिए सफ उसकाइब टास्टल श्रादर घ्रंदं डीले कर सकता है not that much gaming express you can find out अगर आप ये chipset के बार में detail में जानना चाहते हो in-depth knowledge आप gain करना चाहते हो तो मेरे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब करके यहाँ पर बेल बेटने all click करके रखो यहाँ पर एक दो दिन में अंदर या अंदर आपके लिए ये वीडियो लाओंगा जो कि Mediatek Helio G25 के उपर एक detail वाला वीडियो next variants तो कितना है यहाँ पर variants इस फोन का निकलाए तो यहाँ पर अभी तेक जितने हैं पर rumor फेल आए जो कि 2GB RAM 32GB internal वाला एक variant निकलाए जिसका pricing लगवग 6500 रुपे तो यहाँ पर मैं clear लिए आपको यहाँ पर एक clear cut आपको finishing के साथ बोलना चाहूंगा जो कि इसी price front पर यह phone लेना एक बेवे कुपी से बरा यहाँ पर काम है 6500 का आपको कुछ भी आपर नहीं मिलगा बस यह अगर में इसको जच करो इस phone को तो मेरे इसाब से आप यह दिल पर मतले ना मेरा judgment में आपको मेरा ओपिनेंस यार कर रहा हूं यह फोन लेना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि यह फोन का actual price लगवग 5000-5000 के बीचों-बीच अगर होना चाहिए तब भी ठीक है लेकिना पर साड़े-5500 अगर हो ना तो भाई तभी भी ठीक नहीं और 6500 तो बहुत ही ज्यादा हो रहा है इस प्राइस प्राइस पर अगर आप 1500 या फिर 2000 एक्स्टर स्पेंट करो तो आपको एक एसा gaming device मिल जागा जो कि यहां पर budget में एकडम king होगा और जो इसका gaming experience बहुत ही long term तक अच्छी कासे यहां पर perform करेगा और इसके साल सब आपको यहां पर camera quality camera का यहां पर triple rear camera तक आपको यहां पर मिल सकता है तो मैं तो यहीं कहूँगा कि अगर आपका budget थोड भी है शूट नहीं करता इस price point के साब से यह आप पर dual camera तो at least होना चाहिए था लेगिन आपको 13 megapixel का rear camera मिल रहा है with LED flash LED और इसके साथ आप night mode panorama support आपको देखने हम लेगा आप वीडियो का अगर आप suit करना चाहोगे 1080p 30 fps आप बिल्कुली वीडियो शूट कर सकते हो और front camera आपको मिलता है 5 megapixel आपको वहाँ पर मिलता है HDR और Panorama में का support और front camera अगर आप वीडियो शूट करना चाहोगे 1080p 30 fps आप शूट कर सकते हो लेगिन इस price point पर आपको बहुत ही ज्यादा option मिल जाएंगे इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ यह Redmi का सबसे worst phone है सबसे बेकार वाला phone ने next sensors तो ना इस phone में आपको camera अच्छा मिला camera ना dual camera मिला ना यहां पर आपको एक अच्छा प्रोसेसर मिला यहां पर fingerprint scanner को भी हटा दिया गया है तो इस phone में आपको fingerprint scanner बिल्कुल भी नहीं मिलता है तो इतना price किस बात का ले रहे हो तो यहां पर sensor क्या क्या मिले में आपको बोल जाओ यहां पर axi-limitative proximity light sensor compass gyroscope sensor बस आपको मिलता है लेकिन यहां पर जो main बात है जो main यहां पर daily routine में बहुत सारी user यूजर आपर use करते हैं fingerprint scanner नहीं दिया है last end में battery backup तो यहां पर आपको 5000 mmh का battery backup देखने हो मिलेगा 10 watt charging का support है और यहां पर में last end में आपको यह suggestion देना चाहूंगा अगर आप चाहते हो कि gaming smartphone खरीदने के लिए यहां पर budget range में तो बिल्कुल बिल्कुल 7-8000 में आपको बहुत बढ़या gaming smartphone मिल जागा जूकि आप long term इस्तमाल कर सकता आपको boring feel नहीं होगा और यहां पर जो processor वो अच्छी तरहीं से आपर long term तो walk भी करेगा लेकिन आप अगर यह वाला processor लेते हो यह वाला processor साथ यह जो phone है यह Redmi 9A के उपर में बोल रहा हूं Redmi 9A अगर लेते हो तो यहां पर कई हथा तक आपको वह यहां पर experience नहीं में लेगा और यहां पर bored हो जाओगे लिटरल है बोर हो जागे मैं सच्छा ही से कह रहा हूं अगर आपको नहीं चाह अगर आपको कुछ भी पूछना है तो मेरे इंस्टाग्राम पर आजाए है ग्याना-7 यहां पर दिखा रहा होगा बिल्कुल आजाए हो आपको किसी भी टाइम पर कुछ भी आपके जो क्वेरी है मुझे पूछ सकते हो तो आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट कर जली से मिलते और वीडियो में तब तक लिए सब्स्राइब करने के बाद बेल बटन ने और क्लिक करके रखना जली से मिलते और वीडियो में तब तक लिए थांको सो मच पूरा आप एज़िए